तो भाई लोग इस हफ्ते दो बड़ी मूवीज रिलीज हुई एंड मैं दोनों पे सेपरेट वीडियो बनाना चाहता था, पर मैं ऑलरेडी लेट हो चुका हूँ, इसके कारण से भाई दोनों मूवीज के वीडियो एक ही साथ कंबाइन करके बना रहा हूँ। तो पहली मूवी है Deadpool and Wolverine एंड दूसरी मूवी है Raayan. तो सबसे पहले बात करते हैं Deadpool के बारे में, मतलब Deadpool 3 के बारे में। तो वीडियो के स्टार्ट में बता देता हूँ, ये मूवी पूरी तरीके से एंटरटेनमेंट से भरी हुई थी। इसके जो जोक्स है एक्चुअल में फील होते हैं एंड कुछ कुछ जोक्स तो भाई ऐसे थे कि मतलब कैसे बोल सकते हो तुम। इसी के साथ जब पिक्चर रिलीज भी नहीं हुई थी, हमें पहले पता चल गया था पिक्चर R rated होने वाली है। मतलब मार्वल की ये पहली मूवी होगी जो R rated है, जिसमें तुम्हें खून खराबा एकदम भर भर के देखने को मिलेगा। एंड जब पिक्चर स्टार्ट ही हो रही होती है, स्टार्ट का पहला ही एक्शन सीन तुम्हें बता देता है कि पिक्चर कितनी खतरनाक लेवल पे गंदी R rated बनने वाली है। Deadpool ढूंढ रहा होता है Wolverine को, लेकिन तभी उसे मिल जाता है Wolverine का कंकाल, वो भी लोहे का बना हुआ। एंड उसी कंकाल से भाई वो टीवीए वाले गुंडों को इतना खतरनाक मारता है, मतलब किसी के पीछे कंकाल की वो लोहे की हड्डियां घुसा रहा है या किसी के आगे। खतरनाक सीन थे भाई, विजुअल्स अभी भी याद है मेरे दिमाग में, एकदम ताज़ा है। एंड एक तरीके से इस पिक्चर को तुम ऐसा भी कह सकते हो कि मार्वल की जो इज्जत गिर रही थी उसको बचाने का काम ये पिक्चर कर देती है। Deadpool ढूंढ रहा होता है Wolverine को और वो अलग अलग टाइमलाइन में घुस के अलग अलग Wolverine से मिलता है, लेकिन वो चुनता है ऐसे Wolverine को जो कि एकदम निठल्ला है, जिसके कारण से भाई उसी Wolverine के दोस्त मर चुके हैं। तुम उस Wolverine को ऐसा कह सकते हो कि भाई ये एकदम बेकार था, पर खैर दोनों मिलकर साथ में काम करते हैं, अपनी दुनिया को बचाने की कोशिश करते हैं। एंड यही तुम्हें पिक्चर में देखना है कि ये दोनों साथ में मिलके कैसा काम करते हैं, क्योंकि तुम ज़्यादातर टाइम इन दोनों को आपस में ही लड़ते हुए देखोगे। एंड एक जगह तो भाई ये लोग इतना लड़ते हैं कि सुबह से रात हो जाती है एंड फिर भी लड़ रहे हैं दोनों। एंड आखिरकार थक हार के दोनों उसी कार में बेहोश पड़े हुए होते हैं। फिर हमको नजर आता है कि भाई कोई इनको उठा के लेके जा चुका है। एंड वो कार वाली फाइट की जो सिनेमेटोग्राफी थी भाई कितनी टफ रही होगी, मैं यहाँ पे सोच पा रहा हूँ कि भाई खतरनाक वो फाइट मैंने एंजॉय की। एंड इसी के साथ भाई एक स्टूडियो की कह के लेता है Deadpool, मतलब इतनी सारी बातें बोलता है ना पूरी पिक्चर में, ऐसा लगता है कि उस स्टूडियो के लिए रोस्ट बनाने के लिए पिक्चर बनाई गई है। अच्छा खासा Deadpool उसको रोस्ट करता है। एंड वो रोस्ट क्यों किया है इसके बारे में तुम मुझसे ज़्यादा अच्छे से जानते होंगे। अब देखो वीडियो के बीच में तुम्हें रोक के एक बात बताना चाहूँगा कि भाई तुम्हारे इधर जो लाल बटन होता है सब्सक्राइब का, वो अभी भी लाल ही है ना, तो उसको ज़रा सिल्वर कर दो, सब्सक्राइब कर लो मतलब चैनल को। तो मैं मान लेता हूँ कि तुमने सब्सक्राइब कर दिया। अब अपन वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब जो मैं तुम्हें बात बताने जा रहा हूँ भाई वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज भरी होगी, क्योंकि पिक्चर में भी बहुत सारे सरप्राइज है। एंड एक सरप्राइज को मैं तुम्हें रिवील कर देता हूँ, क्योंकि अब तक तो भाई बहुत सारे लोगों ने Deadpool and Wolverine देख ही ली होगी, तो एक छोटा सा स्पॉइलर देने में कोई दिक्कत नहीं है। तो वो स्पॉइलर ये है कि एक सीन में हम लोग Deadpool और थॉर को एक साथ देखते हैं। It means कि दोनों की साथ में कोई पिक्चर आ सकती है या दोनों साथ में तो दिखेंगे डेफिनेटली। एंड पिक्चर में जो तुम्हें सरप्राइजेस मिलने वाले हैं ऑलरेडी तुम लोग देख चुके होंगे यार, क्योंकि बहुत सारे लीक्स निकल चुके हैं, तो I am sure कि तुमने देख लिया होगा कि क्या सरप्राइज तुमको देखने को मिलेगा। तो खैर जिन लोगों ने नहीं देखा मैं उनके लिए स्पॉइल नहीं करना चाहूँगा, तो अपन आगे बढ़ते हैं। इस मूवी में सब कुछ मुझे ठीक लगा सिवाय विलन के। मूवी के विलन कैसेंड्रा को देख के भाई फील ही नहीं आता कि ये Deadpool and Wolverine को हरा देगी एंड कुछ खास ऐसा इंपैक्ट भी नहीं डाल पाती। विलन मतलब विलन जैसी विलन लगती ही नहीं है वो। पता नहीं भाई पिक्चर में ऐसी कमजोर विलन क्यों दिखाई गई है, जबकि तुम्हारे पास दो दो सुपर हीरो है मतलब Deadpool and Wolverine, फिर भी भाई उनके सामने कुछ तो ऐसा तगड़ा माल फेंकते तुम। पर खैर मार्वल को लगा होगा कि जैसा काम चल रहा है चलने दो। बाकी पिक्चर के बारे में एंड में इतने कहना चाहूंगा कि भाई मैंने पिक्चर को एंजॉय किया, मैं कुछ लॉजिक नहीं सोचा, कुछ नहीं सोचा, बस पिक्चर को देखते गए, एंजॉय किया मैंने। तो इसके डायलॉग्स, खासकर इसके डायलॉग्स, मैंने मूवी को दो बार देखा है। सबसे पहले मैंने इंग्लिश में देखा एंड अगले दिन जाके देखी हिंदी डब। भाई मैं कहना चाहूंगा हिंदी डब इसकी बेस्ट है, क्योंकि हिंदी डब के जो डायलॉग्स है तुम और भी अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। एंड मुझे इस बार की डबिंग भाई अच्छी लगी, खास करके Deadpool के डायलॉग। बाकी तुमने Deadpool मूवी देख ली है तो तुम्हें कैसे लगे कमेंट में जरूर बताना। अब बढ़ते हैं अपन अपनी अगली मूवी की तरफ जिसका नाम है Raayan. Dhanush की मूवी Raayan एक ऐसी मूवी है जो मुझे लगता है कि भाई जरा सी भी इस पिक्चर की हाइप नहीं है, जो कि मैं इसके ट्रेलर रिलीज से ही बोलता आ रहा हूँ कि भाई इस पिक्चर के बारे में कोई बात क्यों नहीं कर रहा है। जबकि पिक्चर देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि भाई ये पिक्चर इतनी भी बुरी नहीं है यार कि तुम इसके बारे में बात ही नहीं कर रहे हो। मैं कंप्लीटली इसमें स्टूडियो का फॉल्ट मानता हूँ कि भाई इन्होंने प्रमोशंस में अच्छा खासा खर्चा नहीं किया है या ऑडियंस तक ये पिक्चर पहुंचाने में वो लोग कामयाब नहीं हुए। तो खैर इन सब बातों को छोड़ के सीधे पिक्चर के बारे में बात करते हैं। तो भाई Raayan मूवी को लिखा और डायरेक्ट किया है Dhanush ने एंड I think एक आधी गाना भी Dhanush ने गाया है पिक्चर में, क्योंकि मैंने क्लिप देखी थी जिसमें AR Rahman और Dhanush जो है वो गाना गा रहे थे इसी पिक्चर का, but I am not sure कि उन्होंने गाना गाया है या नहीं गाया है। बाकी पिक्चर की कहानी की बात करें तो पिक्चर की कहानी स्टार्ट होती है एक गांव से। Raayan अपने माँ बाप के साथ रहता है, उसके दो भाई और एक छोटी बहन जो कि अभी अभी हुई है। एक दिन Raayan के माँ बाप गाँव से बाहर जाते हैं शहर, लेकिन कभी वापस लौट के आते ही नहीं है। और Raayan की छोटी बहन को एक पुजारी उठा के लेके जाने वाला होता है, तभी Raayan वो पुजारी को मार डालता है एंड यही से Raayan की पहले मर्डर की जर्नी स्टार्ट हुई है। इसके बाद Raayan उस गांव को छोड़ देता है एंड शहर आ जाता है अपने दो भाइयों और एक बहन के साथ। शहर में आके वो कुछ छोटा मोटा काम करके अपने भाई बहन का पेट पाल रहा होता है। और ये जो मैंने तुम्हें पार्ट बताया ये बचपन का पार्ट था एंड अब कहानी पहुंच जाती है कुछ साल आगे। मान के चलो कहानी 10-15 साल आगे पहुंच गई, ये सभी के सभी लोग बड़े हो चुके हैं एंड Raayan अपने दोनों भाइयों के साथ एक फूड ट्रक चलाता है। एक भाई कॉलेज में पढ़ाई करता है, दूसरा भाई दारू पीता रहता है एंड जो बहन है वो घर पे रहती है, खाना बनाती है। और जिस जगह पे ये लोग रहते हैं वहाँ पे दो गुंडे राज करते हैं, पहला है दुराई एंड दूसरा है सेतु। एंड इन दोनों गुंडों की आपस की फाइट में तीसरा बंदा कूद जाता है, वो है Raayan. वो भी उसे कूदना पड़ता है अपने भाइयों के लिए। एंड इस बंदे के लिए इतना कहना चाहूंगा कि अपने भाई बहन के लिए ये बंदा कुछ भी कर सकता है, कुछ भी मतलब लिटरली कुछ भी, किसी की जान तक ले सकता है। एंड इसका प्रूफ हमको पिक्चर स्टार्ट में ही दे देती है, जब Raayan अपनी बहन के लिए उस पुजारी को मार डालता है। अब देखो दुराई और सेतु के साथ Raayan ने एक दुश्मनी मोल ले ली है। अब ये दुश्मनी कितने आगे तक जाती है ये तुम्हें पिक्चर में पता चलेगा। पिक्चर के क्लाइमैक्स के बारे में अगर बात करूँ तो भाई जो एंड में चीजें हो रही होती है पिक्चर में कि किस तरीके से लोग अपने ही खून को मारने के लिए मजबूर हो जाते हैं। पर खैर क्लाइमैक्स जो था पिक्चर का वो प्रिडिक्टेबल था, लेकिन फिर भी भाई एंजॉय किया मैंने पिक्चर को। मतलब ये पिक्चर इतनी बुरी नहीं थी कि मैं इसको देखूँ ही ना। मेरे हिसाब से पिक्चर वन टाइम वॉच है। अगर तुम Dhanush के फैन हो या नहीं भी हो तो एक बार इस पिक्चर को देखने में कोई बुराई नहीं है। और अगर तुम Raayan मूवी देख चुके हो तो भाई अपने एक्सपीरियंस जरूर कमेंट में शेयर करना, एंड Deadpool भी अगर देख चुके हो तो भाई ज़रूर बताना। तो फिलहाल अपन इस वीडियो को यही एंड करते हैं। I hope कि इन दोनों मूवीज़ के बारे में मैं जो तुम्हें बताना चाहता था वो मैं बता चुका हूँ और तुम लोग को भी समझ में आ गया हो कि तुम्हें कौन सी पिक्चर देखनी चाहिए और कौन सी नहीं। तो वीडियो के एंड में यही कहना चाहूँगा कि अगर तुमको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अपन अगले वीडियो में।
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game.